गत बीस नवंबर से पूज्य स्वामी जी महाराज व श्रद्धेय ACHARYA BALKRISHNA जी महाराज उत्तर पूर्व भारत के असम प्रांत के प्रवास पर हैं। उत्तर पूर्व भारत के साथ सदैव से अनदेखी और सौतेलापन व्यवहार का आरोप लगता रहा है, परंतु उस क्षेत्र के प्रति स्वामी जी महाराज का लगाव सदा से ही रहा है। स्वामी जी महाराज व श्रद्धेय ACHARYA BALKRISHNA जी महाराज ने पतंजलि के माध्यम से सदा से ही उत्तर पूर्व भारत को अपने से जोड़े रखा है। उत्तर पूर्व भारत के विकास व समृद्धि के लिए अनेकों योजना को धरातल पर लाकर अपने संकल्प को सिद्ध किया। इसी कड़ी के अंतर्गत स्वामी जी महाराज ने दिनांक बीस नवंबर को आवासीय आचार्य कुलम व बीज भंडार केंद्र की स्थापना हेतु भूमि पूजन किया। इस भूमि पूजन समारोह के अगले दिन कोकराझार में तीन दिवसीय निःशुल्क योग शिविर का शुभारंभ हुआ, जिसमें स्थानीय लोगों ने बड़े उत्साह से भाग लिया। इस शिविर में बोडोलैंड के पदाधिकारियों, असम सरकार के गणमान्य लोगों ने अपनी उपस्थिति दर्ज की। इधर पूज्य स्वामी जी महाराज प्रातःकाल योग शिविर में आए लोगों को योग की शिक्षा दे रहे थे। वहीं श्रद्धेय ACHARYA ji मणिपुर में आयोजित नॉर्थ ईस्ट डेवलपमेंट समिट में भाग लेने इम्फाल पहुंचे थे, जहां उन्होंने पूर्वोत्तर भारत के विकास के लिए पतंजलि की योजनाओं के बारे में बताया। उस क्षेत्र में समृद्धि हेतु वहां के क्षेत्रीय नेतागण भी स्वामी जी महाराज को अपना भरपूर सहयोग व समर्थन दे रहे हैं। और इसी लक्ष्य के अंतर्गत वहां के सांसद विश्वजीत दैमारी जी के निमंत्रण पर पहुंचे बोडो टेरिटोरियल काउंसिल के Legislative Assembly. वहां स्वामी जी महाराज को वस्त्र भेंट कर सम्मानित किया गया। इस क्षेत्र के सांसद श्री विश्वजीत दैमारी जी भी स्वामी जी महाराज के साथ थे। स्वामी जी महाराज ने यहां पर बी टी सी के सदस्यों को पतंजलि द्वारा चलाए जा रहे विकास कार्यों के बारे में अवगत कराया।
हमारे श्रद्धा के SWAMI RAMDEV जी, आज हमारी खुशी की बात है और सौभाग्य की बात है कि हमारे SWAMI RAMDEV जी आज हमारे बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल की इस असेंबली सेक्रेटरिएट में पधारे हैं और मैं आशा रखता हूँ उनकी जो स्पोर्ट्स है ये बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल को, उसी से हम लोगों का काम करने का हौसला बढ़ जाएगा और बोडोलैंड भाग्यवान हो जाएगा। SWAMI RAMDEV जी आज आम आदमी हैं, हम मिले हैं। जब आदमी को मिलता रहता है तो हम हर समय इतना महत्व नहीं देता है, सोचता है कि हम भी, वो भी मेरे जैसा ही है। लेकिन <clears throat> जब गुजर जाते हैं तब हम विचार करते हैं कि ये कितना महान था, कितना अच्छा था। तो अच्छे समय पे और सामने जब मिलते हैं तो हम किसी को भी इतना अच्छी तरह से ख्याल भी नहीं, नहीं रखता, हम पहचानते भी नहीं। लेकिन मेरे हिसाब से आज हमारे देश में जितना भी महापुरुष आए थे अवतार बन के, श्री कृष्ण जी तो श्री कृष्ण जी को महाभारत के टाइम में सब भी आम आदमी जैसा ही लिया था, उसके साथ झगड़ा भी किया था। <laughs> तो आज इसी तरह आज यहाँ पर जो RAMDEV जी हैं उन्हीं की तरह का एक जो गुण है उसको लेके काम करके आ रहा है। वो एक साधु सन्यासी खुद को बना लिया है, लेकिन सिर्फ दूसरी साधु के जैसे पूजा में उन्होंने व्यस्त नहीं हुआ, अपने जीवन को फिर समाज के लिए उन्होंने अर्पण किया, मानव समाज के अच्छे के लिए, हम ताकि रोग मुक्त हो, इसके लिए जो YOGA हमारे भारतीय जो ये एक संस्कृति है सभी लोगों को उस, उसको उन्होंने आज सारे लोगों को जैसे भी हो इसके ऊपर ज्ञान देने के लिए उन्होंने काम किए हैं। और कम दिन के अंदर सारे भारत में आज लगभग मोर देन फिफ्टी माने परसेंट लोगों ने आज इसको लाइफ में अपनाया है। और आज Kokrajhar को उन्होंने हमारे लिए यहाँ आए, उनके लिए नहीं आया, हमारे लिए आया है, हमारे जीवन को मार्गदर्शन करने के लिए। सिर्फ वही नहीं, इकोनॉमी हम कैसे जी सकता है, हमारे समाज व्यवस्था कैसा होना है, हमको कैसा काम करना है। हर समय हम दूसरे देश को लेके प्रशंसा करते हैं, उन जैसे बनना चाहता है, लेकिन उनका विचार उल्टा है। दूसरे को सोचने का, दूसरों को पसंद करने का, इसमें कोई ऐसे चीज ही नहीं है। हम खुद ही बहुत अच्छा है, हमारे भारत बहुत अच्छा है, हमारे भारत के हर जगह यहाँ के हर जो रिसोर्सेस ये अतुलनीय है। अगर हम इसको ही प्रेम करें, इसको ही हम काम पे लगाए और इसी तरह ही हम अगर जीना सीखे तो पृथ्वी जितना भी देश है, जितना भी इस देश में लोग हैं, उससे भी ज्यादा आसानी जीवन, सुंदर जीवन, सुखी जीवन हम जी सकता है, हम बहुत धनी हो सकता है। इसलिए उन्होंने हमारे लाइफ में, हमारे जीवन में, हमारे जो मतलब काम करके खाने का जो संस्कृति है, उसी से ही हम कैसे अपने जो जरूरतें है इकोनॉमी के लिए हम उसको थोड़ा सा डेवलप करके ठीक कर ले सकते हैं। जैसे गाय पालन, हमारे बोडोलैंड में सब घर में स्वामी जी गोरु बैल गाय रहता ही है और हम जो मिलता है थोड़ा सा दूध निकाल के पीता है, लेकिन कभी भी इसको लेके व्यवसाय करने की चिंता नहीं किया। इसी से पैसा इनकम करने का हमने कभी हमारे दिमाग में नहीं आया। सारे खेती बाड़ी यहाँ होता है, खुद खाने के बजाय दूसरों को बिक्री करने का हमारे दिमाग में ये नहीं आया। तो इसी के कारण हम खुद को दुखी समझते हैं और जिसको लेके आप आज सारे देश में काम कर रहा है। तो स्वामी जी इस सारे काम को कर रहा है और इसीलिए मैं सोचता हूं आज स्वामी जी यहाँ पर थोड़ा सा हमारे सभी लोगों को अगर मार्गदर्शन देंगे तो हम भविष्य में इस बोडोलैंड के सारे लोगों यहाँ के ऑफिसर के ऊपर निर्भरशील है। वह है कि स्पीकर, हमारे E M, chief, deputy chief, उनके ऊपर निर्भरशील है। यहाँ पर जो ही पॉलिसी पॉलिसी होगा वही लोगों तक पहुंचेगा। सो यहाँ पॉलिसी मेकिंग लोगों के बीच में अगर आप लाखों, हम लोग तीस लाख हैं, तीस लाख को जरूरत नहीं, आप अगर दो सौ आदमी को ठीक करके जा पाएगा तो हम सब ठीक हो पाएगा। <laughs> तो इसीलिए मैं अनुरोध करता हूँ स्वामी जी को कि हमारे लोगों को थोड़ा सा मार्गदर्शन दिखा दीजिए।
सभी को मेरा प्रणाम। और कल से हम विश्वजीत जी के साथ में बहुत आनंदित हैं। कल हम लोग कुमारी कट्टा में थे और वहाँ पर भी इनको हमने सुना, आज यहाँ पर भी सुना। मुझे लगता है हमारा विश्वजीत जी खाली एम पी नहीं है, ये एक बहुत बड़ा विजनरी आदमी है। इनको बहुत बहुत अभिनंदन। माननीय स्पीकर जी और सभी ई एम और जो भी आपका अलग अलग जो डेजिग्नेशन के स्टाफ हैं, जिनका एक बहुत बड़ा ड्यूटी, कर्तव्य, दायित्व, उत्तरदायित्व है इधर। जैसा विश्वजीत जी ने कहा, मैं एक बोडोलैंड कैसे दिव्य और भव्य, डिविनिटी एंड प्रॉस्पेरिटी दोनों, डिविनिटी एंड प्रॉस्पेरिटी दोनों कैसे आए इधर, इसके बारे में हम सोचते हैं। और मैं इतना बोलता हूं, ये तीस लाख लोग इधर बोडो हैं हमारे, और तीस लाख लोगों का जीवन में सब प्रकार का सौभाग्य तो SWAMI RAMDEV और ACHARYA BALKRISHNA जी ला सकते हैं। हम दो पर्याप्त हैं, बाकी आप लोग उसको एग्जीक्यूट करने के लिए आपका सब गवर्नमेंट है। हमारे पास वो सोशल पावर है, वो सोशल विजन है, इकोनॉमिक विजन है, स्पिरिचुअल विजन है और एग्जीक्यूशन भी है। आप लोगों का पूरा सपोर्ट अभी हमें मिल रहा है और आगे भी मिलेगा, ऐसा हम विश्वास करते हैं। तो हम क्या क्या कर सकते हैं वो आपको बताते हैं।
जो आप अभी जैसे विश्वजीत जी ने कहा कि गाय तो पालते थे, गाय को गोरू बोलते थे, गाय तो पालते हैं, गोरू तो पालते, लेकिन अपने लिए दूध मिलता है, वो अपने लिए भी पूरा नहीं मिलता। दो किलो दूध देता है तो दो किलो तो एक विश्वजीत जी पी जाएगा अकेला, तो पत्नी क्या पिएगा, बच्चे क्या पिएंगे? तो हमको दो किलो दूध देने वाला नहीं, हमको दस बीस किलो दूध देने वाला गाय चाहिए, वो हम आपको दिला देंगे। Ten, fifteen, twenty, twenty five K G दूध देने वाला गाय का छोटा बछड़ी, छोटा बच्चा, वो हम आपको देंगे, आप उसको पालना, वो तीन साल में पंद्रह बीस पच्चीस किलो दूध देगी। और ये तीस लाख लोगों में एक एक घर में एक एक गाय गोदान हो जाएगा। कुछ थोड़ा ये बी टी सी वाला सहयोग करेंगे, थोड़ा हम कर देंगे, दोनों मिलके करेंगे। देखो हमको ये एक एक बात कह के फिर अगली बात कहता हूं। जब बोडोलैंड का आंदोलन चलता था तब सब लोग बोडो से डरता था, तब भी हमको बोडो से डर नहीं लगता था। और अब तो सब आंदोलन खत्म हो गया, अब तो सब, अब ये तो बी टी सी अपने आप में गवर्नमेंट हो गया है, तो अब तो वो डर। लेकिन ये देश में जो कॉर्पोरेट फील्ड है ना, वहां अभी भी डरते हैं, अरे बोडो तो उसको लगता है कुछ गड़बड़ तो नहीं हो जाएगा। लेकिन अभी जैसे ही पतंजलि इधर आया है और अब हम लोग काम कर रहे हैं, तो मुझे लगता है पूरा देश नहीं, पूरा दुनिया का कॉर्पोरेट फील्ड का लोग भी बोडोलैंड में आएगा। ये काम पतंजलि करेगा। कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना, कोई भी काम दुनिया में होता है तो फर्स्ट थिंग होता है निर्भय, अभय, लॉ एंड ऑर्डर, लोगों में डर खत्म होना, कॉन्फिडेंस, पॉजिटिव माइंडसेट, लोगों को सिक्योरिटी फील होना चाहिए। देखो लोगों को सिक्योरिटी होता है ना तो सब कुछ हो जाता है। लोग अपने आप को इनसिक्योर फील करें तो कुछ नहीं कर सकते। तो पतंजलि के आने से एक चीज तो ये हो रहा है और होगा, आप देखना with in two three years सारा देश और दुनिया का लोग कहेगा Bodoland is the safe land, secure land. यहां किसी भी तरह का कोई भय खत्म हो जाएगा। आए के बाद हम लोग EDUCATION में बड़ा काम शुरू कर चुके हैं। अभी हमने दो ही स्कूल बनाए हैं, हमारा विचार है कि हर पच्चीस पचास लाख की आबादी के बीच में आपका तीस लाख का आबादी है, तो हम लोग कम से कम यहां बोडोलैंड के अपने बोडो भाइयों के बीच में कम से कम बीस टू पच्चीस तो हम स्कूल पतंजलि की तरफ से बनाएंगे। बढ़िया अच्छे स्कूल जहां अच्छा EDUCATION मिले, और इसमें कम से कम चार पांच रेसिडेंशियल स्कूल बना देंगे और रेसिडेंशियल स्कूल में हजारों बच्चे पढ़ सकेंगे। एक स्कूल में पांच सौ से हजार बच्चे से स्टार्ट करके और उसको हम दो दो तीन तीन पांच पांच हजार का भी स्कूल बना सकते हैं, बड़ा लैंड होगा तो। ये स्कूल बन गया। अभी आप लोग पता है, आप लोगों का बच्चा रेसिडेंशियल स्कूल में पढ़ने जाता है, दिल्ली, देहरादून, बेंगलोर, विशाखापट्टनम कहीं भी जाएगा तो एक बच्चे का कितना पैसा खर्च होता है? एक लाख मिनिमम। और वो अपनी संस्कृति से, अपने घर परिवार से, अपनी सभ्यता से भी थोड़ा दूर हो जाता है। जो फिर गया वो गया, फिर वो तुम्हारे काम का नहीं, कहीं और चला जाएगा, पंछी उड़ जाएगा। आपको जो एक लाख रुपए में पढ़ाई हो रही है उससे ज्यादा अच्छी पढ़ाई हम बीस पच्चीस हजार रुपए में यही बोडोलैंड में करवा देंगे। खर्चा तो हमारा भी कम से कम पचास हजार का आएगा एक बच्चे के ऊपर मिनिमम, लेकिन पचास हजार में से पच्चीस हजार उसके माता पिता से लेंगे और पच्चीस हजार रुपए एक बच्चे के ऊपर PATANJALI YOGPEETH खर्च करें। इससे देखो, कोई भी चीज को, कुछ चीजें हमें ऐसी करनी पड़ेंगी जिसका परिणाम फाइव इयर्स टेन इयर्स बाद आएगा। लॉन्ग टर्म एक पॉलिसी, उसके ऊपर काम करना। तो EDUCATION का जो रिजल्ट है वो आने में five ten years fifteen years लगता है। अब एक छोटे बच्चे को जिसको फिफ्थ क्लास से हम पढ़ाएंगे उसको बनने में टेन इयर्स लगेगा। टेन इयर्स में हम उसको जबरदस्त बना के तैयार कर देंगे। तो हम यहां रेसिडेंशियल स्कूल भी बनाएंगे।
ऑलरेडी कुमारी का
कुमारी कट्टा में अभी स्टार्ट कर दिया है, अभी इस साल अभी हम रेसिडेंशियल भी, अभी नॉन रेसिडेंशियल स्टार्ट कर दिया। रेसिडेंशियल इसी साल बनना शुरू हो जाएगा, अगले साल तक रेसिडेंशियल हो जाएगा। रोमारी में अभी ऑलरेडी डे स्कूल चल रहा है। रोमारी और कुमारी कट्टा में दोनों जगह तो हम लोग रेसिडेंशियल शुरू कर देंगे। यहां लगभग लगभग वन थाउजेंड बच्चों का पढ़ाई शुरू हो जाएगा रेसिडेंशियल। उसमें आधा खर्चा पतंजलि देगा, आधा खर्चा माँ बाप देंगे, थोड़ा सा ये दे देंगे।
थोड़ा बी टी सी सहयोग करें, बी टी सी जमीन भी दे रहा हूं। और हम एक बात और कहते हैं, हमारे पास जो भी जमीन है उसमें हम एग्रीकल्चर भी करेंगे, लेकिन एग्रीकल्चर कोई बेचने के लिए नहीं, उन बच्चों को अच्छा खिलाने के लिए। जो भी पतंजलि में बच्चा पढ़ेगा वो ऑर्गेनिक फूड खाएगा, उसको ऑर्गेनिक फूड देंगे, ऑर्गेनिक उसको राइस, ऑर्गेनिक स्पाइस, उसको ऑर्गेनिक सब फ्रूट, ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स वही ग्रो करेंगे और बच्चों को सिखाएंगे कैसे ग्रो करते हैं। थोड़ा थोड़ा जो छोटा बच्चा है उसको छोटा काम देंगे, बड़ा बच्चे से बड़ा काम देंगे, उसको खेती करना भी सिखाएंगे, उसको इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग भी देंगे, उसको रिसर्च का ट्रेनिंग भी देंगे, एग्रीकल्चर का भी ट्रेनिंग देंगे। ट्रेनिंग ऑन ग्राउंड, ऐसा नहीं क्लासरूम ट्रेनिंग काम नहीं आता ऐसा। अब मैं यहां भाषण देके जाऊं, ब्रांड कैसे बनता है, सक्सेस कैसे मिलती है, हेल्थ कैसे मिलता है, नहीं, उसको कैसे किया जाता है वो प्रैक्टिकल होता है सब कुछ। तो EDUCATION में हम आप लोगों से एक तो लैंड लेंगे, और वो EDUCATION के लिए नहीं, उन जो बच्चे वहां रेसिडेंशियल स्कूल में पढ़ेंगे उनको हम फीड भी कर सके, ऐसा जगह देना विश्वजीत जी, सब जगह हमको, हम उन बच्चों को फीड कर सके ऐसा, इसलिए हमको चार सौ पांच सौ एकड़ जमीन जहां भी होगा वहां एक रेसिडेंशियल स्कूल, और उसमें रेसिडेंशियल स्कूल में बच्चों के पढ़ाने और खिलाने की पूरी जिम्मेदारी पतंजलि की, ये हमारा काम है। हम उसमें एक रेसिडेंशियल स्कूल में हमारा जो है लगभग लगभग जो है पंद्रह बीस करोड़ रुपए खर्च होगा। हम तो देने वाले हैं, लेने वाला तो और तो इस देश ने हमको बहुत दे दिया, हमें उसको रिटर्न करना है। और EDUCATION में हमने कहा हम उन बच्चों को EDUCATION भी देंगे और उनको आत्मनिर्भर बनाएंगे, आत्मनिर्भर संस्कार देंगे उनको, और वो आगे इसी बोडोलैंड को आगे बढ़ाने के लिए, सारा देश आगे बढ़े तो उसमें बोडोलैंड क्यों नहीं आगे बढ़े, हमारा असम क्यों नहीं आगे बढ़े, नॉर्थ ईस्ट क्यों नहीं आगे बढ़े, तो उनमें एंटरप्रेन्योरशिप पैदा करेंगे हम, उनके अंदर हम एजुकेशनिस्ट पैदा करेंगे, उनके अंदर से पॉलिटिशियन भी पैदा करेंगे, उनके अंदर से टीचर्स भी पैदा करेंगे, उनके अंदर से साइंटिस्ट भी पैदा करेंगे, और थोड़े हमारे जैसे अच्छे योगी भी पैदा करेंगे, वो भी पैदा करेंगे। जो जैसा बनना चाहेगा उसको बनाएंगे, बस ये हमारा EDUCATION के बारे में विजन है। सेकंड, इधर गाय का मैंने बताया, गाय का करेंगे। एग्रीकल्चर में हम अच्छा सीड देंगे सबको, सीड बैंक भी बनाएंगे। उसके लिए मैंने वही बोला, देखो एक विजन चाहिए, उसके बिना नहीं हो। और उसका आगे का सबसे बड़ा चीज होता है एग्रीकल्चर में मार्केट उपलब्ध कराना। दो शब्द बोले जाते हैं इंडस्ट्री में, एक होता है मार्केट और इसमें मार्केट में सबसे बड़ा शब्द होता है रिटेलिंग, कि कहां आप उसको कितना मार्केट में रिटेल कर पाते हैं। रिटेलिंग सबसे बड़ा चैलेंज होता है। हमारे पास में रिटेलिंग है और हमारे पास में मार्केट है, ये पतंजलि का पावर है। हम इधर ऑर्गेनिक खेती करवाएंगे और उस ऑर्गेनिक खेती को रिटेलिंग करने की जिम्मेदारी पतंजलि लेगा। हम मिनिमम सपोर्ट प्राइस देंगे, एक दो चीज का नहीं, जो भी हम बोलेंगे कमिट करेंगे। हम टर्मरिक बोलेंगे तो टर्मरिक को टर्मरिक का हम मिनिमम सपोर्ट प्राइस देंगे। हम लोगों का बोलेंगे कि आप इधर आंवला लगाओ तो आंवले का मिनिमम सपोर्ट प्राइस हम देंगे। हम बोलते हैं कि आप यहां पर राइस लगाओ तो राइस का मिनिमम सपोर्ट प्राइस देंगे, जो गवर्नमेंट देती है उससे ज्यादा देंगे। हम बोलेंगे लोगों से कि आप यहां पर पपीता पपाया लगाओ तो हम उसका मिनिमम सपोर्ट प्राइस देंगे। हम जड़ी बूटी बोलेंगे कि ये जड़ी बूटी लगाओ तो उस जड़ी बूटी को मिनिमम सपोर्ट प्राइस में हम खरीदेंगे। अभी मेरे से बता रहे थे कांपा जी कि एक वो वो जिंजर बोया, पहले दिन पहले वर्ष साठ रुपए दिया और अगले वर्ष छह रुपए दिया, टेन टेन टाइम्स कम कर दिया। ये गड़बड़ है, इससे ये ये धोखा है, ये विश्वासघात है, ये लूट है, ये नहीं, ये ठीक नहीं है। तो हम और क्या करेंगे एग्रीकल्चर में? और एग्रीकल्चर में हम लोग छोटा छोटा कुछ यूनिट लगा देंगे, small unit, processing unit. Processing unit इधर बहुत कम है। अभी विश्वजीत ने बोले, पहले तो लोग क्या बोलते, खाना अपने खाने के लिए ना, अपना खाने के अलावा हम औरों को उसको मार्केट भी कर सकते, उससे हमको एक्स्ट्रा इनकम होगा। एक्स्ट्रा इनकम कहां से होगा? हमारे पास फार्म है, फार्म फार्म से होगा, फार्मर को तो फार्म से ही होगा ना। तो हम प्रोसेसिंग यूनिट लगा के वैल्यू एडिशन करके हम जो है उनको एक्स्ट्रा इनकम देंगे, एक्स्ट्रा इनकम फार्मर्स को, ये पतंजलि करेगा। अभी जैसे हम वहां लेमन ग्रास का कर रहे हैं, तो लेमन ग्रास का प्रोसेसिंग यूनिट अभी ऑर्डर कर दिया गया, अगले साल नेक्स्ट ईयर यहां से हम लेमन ग्रास का ऑयल निकाल करके फिर आगे उसको बढ़ा देंगे। एक जगह लगाए तो दो तीन जगह भी लगा देंगे। लेमन ग्रास इधर बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है, पूरा वर्ल्ड में उसका मार्केट है। तो हम बोडोलैंड का लेमन ग्रास का खुशबू पूरी दुनिया में फैला देंगे।
ये पतंजलि के पास पावर है, ये हमारे पास में नॉलेज है, स्किल है, एक्सपर्टीज है, एक्सपीरियंस है। देखो समृद्धि कैसे आती है, समृद्धि का मंत्र क्या है? Knowledge, experience, expertise. हमारा स्किल उसको वेल्थ में हम कन्वर्ट कर दें। This is the mantra of prosperity. हमें नॉलेज भी है, हमारे अंदर स्किल भी है, हमारे अंदर प्रोडक्टिविटी, क्रिएटिविटी भी है, हमारे अंदर फायर भी है, बहुत कुछ करना चाहते हैं आप लोग, लेकिन उसको वेल्थ में कन्वर्ट करना नहीं आता। खेत में लेमन ग्रास तो बो दिया, उसका वेल्थ में कैसे कन्वर्ट होगा? जब उसका प्लांट लगेगा, उसमें से ऑयल निकलेगा, उसको वर्ल्ड मार्केट में लेके जाएंगे, नहीं तो अगले साल वो घास बेकार हो जाएगा।
गाय भी नहीं खाता,
गाय भी नहीं खाता उसको, हाथी भी नहीं खाता,
हाथी भी नहीं खाता।
सब चीज हाथी खाता हो, लेमन लेमन ग्रास वो भी नहीं खाता। उसको भी पता है ये तेरे खाने के लिए नहीं बना है, ये खुशबू फैलाने के लिए। तो नॉलेज, हमारा एक्सपर्टीज, एक्सपीरियंस, हमारा स्किल। अब जैसे, जैसे बात करते हैं लोग स्किल इंडिया, स्किल इंडिया, तो स्किल ये मात्र स्किल कहने कहने से नहीं होगा। स्किल को प्रॉस्पेरिटी में, वेल्थ में कन्वर्ट करना है। तो हमारे पास पतंजलि के पास में वेल्थ में कन्वर्ट करने का मैकेनिज्म। मुझे फिफ्टी थाउजेंड एक दिल्ली का रामनिवास गर्ग एक आदमी है, उसने पैसा दिया, मैंने पूरा दवाई खरीद के नॉर्थ ईस्ट के लेके आ गया है। आज से थर्टी इयर्स का पहले का बात बोल रहा हूं। और भैरवकुंड में आ गया उधर, उसने पचास हजार रुपए दिया, फिफ्टी थाउजेंड, उसका दवाई ले लिया, हमारे पास कुछ नहीं था। तो इधर किसी आदमी ने, ये जो वीरनाथ गौतम ब्रह्म, उसका फैमिली और एक और दो तीन भाई है, एक कोई क्षत्रिय क्षत्रिय है, ऐसे कई लोगों ने मिलके हमको थोड़ा सपोर्ट किया। उधर एक कोई गवर्नमेंट का हाउस बना हुआ था बिजली वाला, उसमें हमको रख दिया। लोग उधर लाके हमको नारियल पानी पिला देते, खाना खिला देते, बस। तो हम साइकिल से गांव गांव में जाके लोगों को कॉन्स्टिपेशन का दवाई, फी, फीवर फीवर होता था उसका दवाई, ऐसे जोड़ों का दर्द, गठिया, अर्थराइटिस का दवाई ये देते। हम साइकिल पे जाते थे। मुझे साइकिल चलाना आता था उस समय, बाकी मेरे पास स्कूटर भी नहीं था, मोटरसाइकिल भी नहीं था, गाड़ी भी नहीं थी, तो मैं खुद साइकिल चला के जाता था खुद उस टाइम में। तो किसी ने हमारे बारे में ऐसा बोल दिया, ये स्वामी आया लोगों का धर्म बदलता है। एक आदमी ऐसा लोहे का वो फरसा लेके आ गया, बोले तू धर्म बदलता है? हमने कहा भाई हम तो किसी का धर्म नहीं बदलता, हम तो दवाई देता है लोगों को। बोला हाँ, हमने किसी का धर्म नहीं बदला। हमने सोचा ये दो तीन आदमी तगड़े तगड़े, हमारे पास तो कुछ है नहीं, हम वहां से निकल आए। उस समय हमने संन्यास नहीं लिया था। थर्टी इयर्स पहले वाइट वाइट वस्त्र में था, वाइट में। हमारे पास जब कुछ भी नहीं था तब भी हमने बोडोलैंड की सेवा किया। आज देश के लोगों ने हमें बहुत ताकत दिया है, हम और ज्यादा सेवा करेंगे। वो थर्टी इयर्स पहले एक बार मुझे इधर बहुत जोर से बुखार हो गया था। दूसरों का बुखार फीवर ठीक करते करते हमको फीवर हो गया। <laughs> उसके बाद कभी नहीं हुआ। थर्टी इयर्स के बाद
एक बार भी नहीं।
एक बार भी नहीं हुआ। तो वो बुखार का भी हमने इधर ही भेंट दे दिया। आपको मैं बात ये बोल रहा हूं, हमारे पास में पैसा नहीं था, हम गरीब परिवार में पैदा हुआ, पुअर फैमिली में, फार्मर फैमिली में पैदा हुआ, और अनएजुकेटेड, इलिटरेसी, पॉवर्टी सब हमने एक्सपीरियंस किया है। गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा हूं मैं, आचार्य बादशाह जी भी गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा है, उनका भी माता पिता गरीब था, हमारा भी माता पिता एकदम साधारण। आचार्य बालकृष्ण जी का पिताजी चौकीदारा करता है, चौकीदारा समझते हो ना, चौकीदारा करता है। हम लोगों का सामान्य खेती, बस ऐसे हम फैमिली से आए। हमको गरीब आदमी से इसलिए प्रेम है कि हम चाहते हैं कि ये देश रोग मुक्त तो बने ही, गरीबी मुक्त भी बने अपना गरीबी। अब जैसे कपड़ा है यहाँ, यहाँ की जो जो सिल्क है, अहिंसक सिल्क, मैं सुबह बोल रहा था, ये जो इंडी है वो इतना अच्छा है, उसको मैं अगले साल से मार्केट करने वाला हूं। तो तुम्हारा वीटीसी का मैं ब्रांड एम्बेसडर होऊंगा।